आपका पहला सवाल, एक, पृथ्वी पर सबसे ज्यादा क्या पाया जाता है? इसका ऑप्शन है ए सोना, बी कोयला, सी ऑक्सीजन, डी हीरा। इसका सही उत्तर हो जाएगा सी ऑक्सीजन। आपका दूसरा सवाल, इंग्लैंड ने कितने देशों को गुलाम बनाया था? इसका ऑप्शन हो जाएगा ए बारह देशों को, बी पंद्रह देशों को, सी तेईस देशों को, डी तीस देशों को। इसका सही उत्तर हो जाएगा बी पंद्रह देशों को। आपका तीसरा सवाल, विवाह करने की शुरुआत किस देश में हुआ था? आपका ऑप्शन है ए जापान में, बी भारत में, सी कनाडा में, डी चीन में। आपका सही उत्तर है बी भारत में। आपका चौथा सवाल, दोहरा शतक बनाने वाली प्रथम भारतीय महिला क्रिकेटर कौन है? आपका ऑप्शन है A Smriti Mandhana, B Mithali Raj, C Poonam Raut, D Harmanpreet Kaur. आपका सही उत्तर है बी मिताली राज। आपका पांचवा सवाल, भारत के किस राज्य का जंगली भैंस राजकीय पशु है? आपका ऑप्शन है ए असम राज्य के, बी सिक्किम राज्य के, सी छत्तीसगढ़ राज्य के, डी बिहार राज्य के। आपका सही उत्तर है सी छत्तीसगढ़ राज्य के। आपका अगला सवाल, भगवान शिव के गले में जो सांप लिपटा रहता है उसका नाम क्या है? इसका ऑप्शन है A Vasuki, B Omkar, C Amresh, D Vishisht Raj. इसका सही उत्तर है ए वासुकी। आपका अगला सवाल, दुनिया में सबसे महंगा खून किस जीव का मिलता है? इसका ऑप्शन है ए शेरनी का खून, बी भालू का खून, सी केकड़ा का खून, डी बिच्छू का खून।
इसका सही उत्तर है सी केकड़ा का खून। आपका अगला सवाल, वनडे में सबसे तेज सेंचुरी किस खिलाड़ी ने जड़ा है? आपका ऑप्शन है A Rohit Sharma, B Virender Sehwag, C A B de Villiers, D Virat Kohli. आपका सही उत्तर है C A B de Villiers. आपका नौवां सवाल, भारतीय सेना दिवस कब मनाया जाता है? आपका ऑप्शन है ए पंद्रह जनवरी को, बी पंद्रह फरवरी को, सी पंद्रह मार्च को, डी पंद्रह अप्रैल को। आपका सही उत्तर है ए पंद्रह जनवरी को। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। ऐसे ही रोचक सवालों को हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे। धन्यवाद। आपका दसवां सवाल, किस देश को सोने और हीरे का देश कहा जाता है? आपका ऑप्शन है ए जापान देश को, बी साउथ अफ्रीका देश को, सी इंग्लैंड देश को, डी भारत देश को। आपका सही उत्तर है बी साउथ अफ्रीका देश को। आपका अगला सवाल, ऐसा कौन सा जीव है जो कभी नहीं सोता है? आपका ऑप्शन है ए चींटी, बी उकाब पक्षी, सी सुआ, डी मछली। आपका सही उत्तर है ए चींटी। आपका बारहवां सवाल, गरीबों का संतरा किसे कहा जाता है? इस सवाल का ऑप्शन है ए आलू को, बी काशीफल को, सी टमाटर को, डी मटर को। आपका सही उत्तर है सी टमाटर को। आपका अगला सवाल, भारत का राष्ट्रीय पुस्तक कौन सी है? इस सवाल का ऑप्शन है ए गीता, बी संविधान, सी रामायण, डी बाइबल। इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा बी संविधान। आपका अगला सवाल, पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाती है, इसको किसने बताया था? इस सवाल का ऑप्शन है ए न्यूटन ने, बी गैलीलियो ने, सी आर्यभट्ट ने, डी कोपर्निकस ने।
इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा डी कॉपरनिकस ने। आपका पंद्रहवां सवाल, भारत के किस राज्य में सबसे कम मुस्लिम रहते हैं? इस सवाल के आपको ऑप्शन नहीं दिए जाएंगे। यदि आपको इसका उत्तर मालूम है तो कमेंट कीजिए और अगर नहीं मालूम है तो अगली वीडियो का इंतजार कीजिए। आपका अंतिम सवाल, अगर आप इस सवाल का सही उत्तर देते हैं तो आप बहुत ही होशियार हैं। अदरक खाने से कौन सी बीमारी होती है? आपका ऑप्शन है ए मलेरिया की बीमारी, बी हृदय की बीमारी, सी किडनी की बीमारी, डी कैंसर की बीमारी। आपका सही उत्तर है बी हृदय की बीमारी।